नमस्कार दोस्तों, किडनी या गुर्दे की पथरी काफ़ी दर्दनाक होती है। अच्छी बात यह है कि इसे डाइट से काफ़ी हद तक मैनेज किया जा सकता है। ज़्यादातर केसेस में अगर थोड़ा ध्यान दिया जाए तो ऑपरेशन की नौबत नहीं आती। किडनी स्टोन बॉडी में कई वजहों से बन जाती है। जब यूरिन में कैल्शियम ऑक्जेलेट या फास्फोरस जैसे केमिकल से मिलता है तो ये चीज़ें जमकर स्टोन या पथरी बन जाती है। स्टोन यूरिक एसिड के जमा होने से भी बनती है। इनसे बचने, बढ़ने से रोकने या ठीक करने के लिए आपको डाइट पर ध्यान देना ज़रूरी है। तो आइए उन चीज़ों के बारे में जानते हैं। खूब पिए पानी। शरीर में किसी भी केमिकल को डाइल्यूट करने का सबसे अच्छा सोर्स पानी है। अगर आपको स्टोन की समस्या है तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिए। शरीर में पानी की कमी ना होने दें। विटामिन डी लें। अगर आपके शरीर में कैल्शियम कम है तो ऑक्जेलेट का लेवल बढ़ सकता है। किडनी स्टोन से बचने के लिए ऐसा खाना खाएं जिसमें कैल्शियम हो। सप्लीमेंट लेने से बचें। कैल्शियम दूध, दही, पनीर और चीज़ में होता है। शरीर में विटामिन डी की कमी भी ना होने दें। विटामिन डी कैल्शियम को अवशोषित करने में मदद करता है। सूरज की रोशनी विटामिन डी का बेस्ट सोर्स होता है। नींबू पानी। सिट्रस फूड्स ओवरऑल हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। नींबू, संतरा, मौसमी वगैरह में साइट्रेट होता है। यह स्टोन बनने से रोकता है। इन खानों से करें परहेज। आप हाई ऑक्जेलेट वाले फूड्स, नट्स, पालक, फूल गोभी, चॉकलेट, शकरकंद भी होते हैं। अगर आपको स्टोन की समस्या है तो इन्हें ना खाएं। हल्दी में भी ऑक्जेलेट की मात्रा ज़्यादा होती है। हल्दी को सप्लीमेंट के रूप में ना लेकर इसे खाने के साथ या दूध के साथ ही ले। तो दोस्तों, इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।